नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है। Jind District Court में निकली है पियोन, सफाई वाला और प्रोसेस सर्वर के लिए वैकेंसियां। तो आइए चलते हैं भर्ती की तरफ। तो भर्ती की तरफ जाने से पहले प्लीज गुरु दक्षिणा के रूप में एक लाइक कर दीजिए। चलते हैं भर्ती की तरफ। फॉर्म जरूर भरिए, सिर्फ इंटरव्यू पर बेस्ड सरकारी नौकरी है। अपने बारे में बताइए और सरकारी नौकरी पाइए। इतनी बेरोजगारी में सबसे सरल उपाय है ये। जींद, जींद डिस्ट्रिक्ट। स्टूडेंट्स, संपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहें, जिससे आपको सारी जानकारी प्राप्त हो सके। तो मैं आपको बता दूं प्रोसेस सर्वर के बारे में। सर्वर केवल एक पोस्ट है जनरल की, ठीक है, एक पोस्ट है जनरल की, लेकिन कोई भी भर सकता है form, S C, B C, O B C, कोई भी, ऐसा नहीं है कि जनरली जनरल, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं पीएन पे। पीएन की टोटल पोस्ट है टेन। अब दस पोस्ट के ऊपर चलते हैं। सबसे पहले जनरल, जनरल की जो वैकेंसीज हैं आपके लिए वो फाइव है। इसके बाद एससी, एससी की दो हैं, बीसीए, बीसीए की एक है, बीसीबी की एक और जनरल ईएसएम की भी एक है, ठीक है। और टोटल पोस्ट है दस, मैंने आपको बता ही दिया। इसके बाद स्वीपर, स्वीपर की एक पोस्ट है सबके लिए, ठीक है, स्वीपर की एक पोस्ट है सबके लिए। तो आप समझ लीजिए जो टोटल पोस्ट है आपकी बारह है, ठीक है। पता नहीं किसकी भाग में कौन सी नौकरी लिख रही है, इसीलिए फॉर्म सब भरें, ठीक है। सैलरी बहुत बेहतरीन सैलरी है। सैलरी है आपकी सोलह हजार नौ सौ से तिरपन हजार पांच सौ। सोलह हजार नौ सौ नहीं है ये, सोलह हजार नौ सौ में टीए प्लस डीए मिलाकर आपकी जो सैलरी बनेगी वो पच्चीस हजार से लेकर छब्बीस हजार के आसपास बनेगी, ठीक है। पच्चीस हजार या छब्बीस हजार आपको मिलेंगे कटपिट के। सरकारी नौकरी है, गवर्नमेंट जॉब, जॉब है ये, ठीक है। इसके बाद मैं आपको इसकी लास्ट डेट बता देता हूं, फॉर्म जरूर भरें आप। लास्ट डेट है इसकी फॉर्म की भरने की तीस तारीख, तो आज ही निकली है ये तीस एक दो हजार चौबीस। फॉर्म जरूर भरें आप। अब मैं आपको बता देता हूं एज, एज है आपकी अठारह से बयालीस साल, ठीक है।
एज आपकी 18 से 42 साल है। अब जो आपको फॉर्म भरने हैं वो 30 तारीख लास्ट डेट है, शाम 5 बजे तक, 5 बजे तक। या तो आप इस फॉर्म को फिल करके अच्छे से प्रॉपर तरीके से शाम को 5 बजे आप बाई हैंड जमा कर दें या स्पीड पोस्ट से भेज सकते हैं आप। एड्रेस मैं आपको बता दूंगा, सब कुछ बता दूंगा अच्छे से, ठीक है। तो स्टार्ट हो चुके हैं फॉर्म। अब मैं आपको बता देता हूं कुछ मुख्य बातें। डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे आप। सबसे पहले आपके पास जो क्लास रहेगी इनको फॉर्म भरने की, एट्थ या टेंथ है, ठीक है। तो आपके पास नंबर एक, एट्थ या टेंथ की मार्कशीट की फोटोकॉपी, ठीक है। नंबर दो, आधार कार्ड। नंबर तीन, आधार कार्ड के बाद आपको क्या लगाना है, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, ठीक है, इन सब की फोटोकॉपी, ठीक है। अब असली मसला क्या है, सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए भैया। सेल्फ अटेस्टेड होंगी तो ही आपका फॉर्म सेलेक्ट माना जाएगा, वरना फॉर्म रिजेक्ट, ठीक है। और ये तो रही मुख्य मुख्य बातें। फॉर्म भरने का तरीका मैं बता दूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा कि फॉर्म कैसे भरते हैं और लिफाफे पर जो आप एड्रेस लिखोगे वो कैसे लिखोगे, और अपना एक स्वयं पता लिफाफा भी आपको डालना है, स्वयं पता, self address, self address envelope आपको डालना है, ठीक है। उस पर आपका, उस पर दस रुपए का टिकट लगा देना, ठीक है, दस रुपए का टिकट लगा देना। इसके बाद अब मैं आपको बता देता हूं मुख्य बातें। मुख्य बातें क्या है आपकी, मुख्य बातें हैं आपकी एड्रेस। एड्रेस है जो आपको दिया नहीं है, नोटिफिकेशन में एड्रेस नहीं दिया, तो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज, district and session जज, district and sessions जज, एक मिनट रुक जाइए मैं देख लेता हूं।
judicial court complex Jind. अब आपको पता होना चाहिए भैया जींद का पिन कोड जो सबसे ज्यादा जरूरी है, एक सौ छब्बीस दस दो, ठीक है, ये जींद का पिन कोड है, ठीक है। इस एड्रेस पे आपका जाएगा। एड्रेस आपको ऐसे ही लिखना है जैसे मैं बता रहा हूं, ठीक। अब लिफाफा, लिफाफे पर क्या लिखना है, दा, लिफाफे पर लिखना है आपको post application, application post, application for the post of, यहां पर आपकी पोस्ट आएगी स्वीपर या पीएन, ठीक है। Application for the post of sweeper और पीएन, ये आपकी पोस्ट रहेगी, या प्रोसेस सर्वर जो आपको डालना है, ये लिफाफे पर लिखना है और कुछ नहीं लिखना, ठीक है। इसके बाद लिफाफे पर यहां पे तो आएगा आपका एड्रेस, और यहां पे सॉरी यहां पे तो आएगा ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट वाला, और यहां पे आएगा फ्रॉम, यानी कि आपका एड्रेस, नाम, फादर नेम, एड्रेस, आपका फोन नंबर, ठीक है, ये सारी चीजें आपकी यहां आएगी। मैं लिफाफे का भी आपके लिए लिंक डाल दूंगा, लिफाफे पर किस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, उस तरीके से आप देख लीजिएगा। और अभी भी किसी का कोई डाउट हो तो मेरे पास तुरंत कमेंट करें, किसी को कोई डाउट हो तो। और हाँ, एक बात मैं एक बात बतानी मैं आप सभी को भूल गया, वो क्या, वो ये कि एक बात बतानी मैं आपको भूल गया, वो क्या, ये कि ये ऑल इंडिया भर्ती है। भारत का कोई भी नागरिक, लड़की हो या लड़का, वो इस फॉर्म को भर सकता है, ठीक है, बशर्ते उसकी एज 18 से 42 साल के अंडर में होनी चाहिए। सरकारी परमानेंट जॉब है, कोई हटाने वाला है नहीं। अच्छी खासी सैलरी है। प्रोसेस सर्वर की सैलरी होती है भैया, पीएन की तो मैंने बता दी 25 से छब्बीस हजार के आसपास, ठीक है, और प्रोसेस सर्वर की है भैया अट्ठाईस हजार।
ठीक है। और स्वीपर की सैलरी भी चौबीस, चौबीस मिलेगी, हाँ चौबीस के आसपास है, चौबीस हजार या तेईस हजार के आसपास मिलेगी सैलरी। तो भैया घर पे ना बैठें, फॉर्म भरें, बाई हैंड जमा करवाएं या स्पीड पोस्ट से भेजें। और किसी की समझ में कुछ ना आया हो, किसी तरीके का कोई डाउट हो, फॉर्म भरना ना आया हो, तो मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर दे रखा, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर जाएं और उस पर अपना फॉर्म सेंड कर दें, मैं आपको तुरंत बता दूंगा, और लिफाफा भी कि आपने फॉर्म फिल सही किया है या गलत किया है, ठीक है। और बस यही मेरी आपसे गुजारिश है कि इस फॉर्म को अच्छे से भरें और नौकरी पाएं। और आपसे एक निवेदन है, इतना मैंने आप सबके लिए किया है, मुझे गुरु दक्षिणा के रूप में आप एक लाइक they दें, इस क्लास को, छोटी सी क्लास को लाइक कर दीजिए। और प्लीज हमारी अपडेट पाने के लिए जॉब से संबंधित तो सब्सक्राइब भी करें, सब्सक्राइब भी करें। और ध्यान रखें, इस इंटरव्यू में सिर्फ आपसे इंटरव्यू के बारे में ही पूछा जाएगा, यानी कि आपके बारे में पूछा जाएगा, आपको अपने बारे में बताना है एक बात। और मैं आपको नई बात बता देता हूं, जींद के बारे में पूछा जाएगा, जींद के बारे में, ठीक है, क्योंकि वहां पे इंटरव्यू होगा तो जींद के बारे में पूछा जाएगा। नंबर एक, हरियाणा जीके, जीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है, इंटरव्यू में। दो, तीन, पीएन के काम, स्वीपर के काम, प्रोसेस सर्वर के काम, पीएन, स्वीपर और प्रोसेस सर्वर के काम के बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। नंबर चार, इंडिया जीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, ये चार। अब इंडिया जीके का वीडियो डाल रखा है मैंने, पीएन का डाल रखा है, प्रोसेस सर्वर के काम क्या होते हैं आप मेरे वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। हरियाणा जीके के वीडियो डाल रखे हैं, उनको देख सकते हैं। और जो जो मैंने वीडियो डाल रखे हैं आप मेरे वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए तो, और आप अपनी सरकारी नौकरी सीरियस हो तो, अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए 2024 में, खाली बैठना नहीं चाहते तो, तो आप इस काम को कर सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, इन काम। और रही जींद की बात, जींद के वीडियो मैंने अभी डाले नहीं है। जींद आप फॉर्म भरिए, कल से मैं स्टार्ट करता हूं जींद के वीडियो, ठीक है। जींद जीके के मैं दो या तीन वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। तो आप अच्छे से तैयारी करें और फॉर्म भरें। किसी का कोई डाउट हो तो कमेंट कर दें मेरे पास। और हाथ जोड़कर निवेदन है, वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को लाइक कर, हमारे, हमारे इस क्लास को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास अपडेट आती रहे। आशा है आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे नमस्कार।